साथियों नमस्कार। गद्य शिक्षण श्रृंखला में आपका स्वागत है। इस श्रृंखला के अंतर्गत आज हम हजारीप्रसाद द्विवेदी और उनके निबंध कुटज पर चर्चा करेंगे। कुटज निबंध NCERT की कक्षा बारह की ऐच्छिक हिंदी की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित है। निबंध से जुड़े महत्वपूर्ण बिंदुओं पर प्रकाश डालने के लिए विषय विशेषज्ञ के रूप में आज हमारे बीच उपस्थित हैं प्रोफेसर सूरज बहादुर थापा। प्रोफेसर सूरज बहादुर थापा लखनऊ विश्वविद्यालय में अध्यापनरत हैं। भाषा साहित्य शिक्षण के क्षेत्र में विशिष्ट नाम है। उनसे बातचीत करेंगे डॉक्टर अंगद तिवारी। डॉक्टर अंगद तिवारी दिल्ली विश्वविद्यालय के श्री अरविंद महाविद्यालय में प्राध्यापक हैं। भाषा साहित्य शिक्षण के क्षेत्र में उनका विशिष्ट नाम है। आइए देखते हैं उनकी बातचीत।
नमस्कार।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आज हम लोग आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी के निबंध कुटज पर बातचीत करने जा रहे हैं।
जी।
लेकिन मैं चाहता हूं कि कुटज पर बातचीत करने से पहले आप आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी का संक्षिप्त जीवन परिचय दे दें तो इससे हमारे विद्यार्थियों को काफ़ी लाभ होगा।
साथियों, हिंदी साहित्य के अध्येताओं को यह जानना बहुत ज़रूरी है कि आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी बहुत ही प्रतिभा संपन्न या आप कह सकते हैं कि बहुमुखी प्रतिभा संपन्न साहित्यकार हैं। उन्हें बहुमुखी प्रतिभा संपन्न इसलिए कहा जाता है कि वे एक ही साथ न केवल इतिहास लिखते हैं बल्कि आलोचना के शीर्ष पर भी हैं। वे उपन्यास कथा साहित्य लिखते हैं और उसके साथ ही साथ निबंधकार भी बहुत अच्छे हैं।
जी।
जैसा कि आपने बताया, हम आज उनके निबंध पर ही चर्चा करने को एकत्रित हुए हैं। आचार्य द्विवेदी ने बहुत अच्छे उपन्यास लिखे हैं, जिनमें बाणभट्ट की आत्मकथा, पुनर्नवा, अनामदास का पोथा, इस तरह के प्रसिद्ध के उपन्यास हैं।
जी।
ऐसा माना जाता है कि एक भारतीय शैली की उपन्यास विधा को आविष्कृत करने में द्विवेदी जी का ही बड़ा योगदान है।
जी।
और द्विवेदी जी आलोचना जब लिखते हैं तो 1941 में उनकी कबीर जैसी पुस्तक आई थी। कबीर पर इसके पहले सिर्फ श्याम सुंदर दास जी ने कबीर ग्रंथावली का संग्रहण किया था, लेकिन एक उच्च स्तर की आलोचना जिससे कबीर हिंदी साहित्य के मध्य स्थापित होते हैं, यह द्विवेदी जी के हाथों ही हुआ, उनकी कबीर नामक ग्रंथ के द्वारा ही हुआ।
जी।
लेकिन इसके पहले भी वे हिंदी साहित्य की भूमिका जैसी बहुत अच्छी आलोचना की पुस्तक लिख चुके थे।
हिंदी साहित्य का इतिहास भी उन्होंने लिखा, हिंदी साहित्य की आदिकाल, इसके साथ हिंदी साहित्य उद्भव विकास उनके इतिहास लेखन की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। हम देखते हैं कि वे इतिहासकार के साथ आलोचक हैं, उपन्यासकार हैं, शीर्ष स्तर के निबंधकार हैं। तो इस तरह की बहुमुखी प्रतिभा हिंदी साहित्य में बहुत कम दिखाई देती है और द्विवेदी जी उन बिरले साहित्यकारों की श्रेणी में आते हैं।
जी।
इसके लिए वे हिंदी साहित्य में तो अमर हैं ही, उन्हें पद्म पुरस्कार से पुरस्कृत भी किया गया है।
नवाजा गया है, बिल्कुल।
और आप जानते हैं कि उनकी साहित्यिक महत्ता इतनी अधिक है कि उन्हीं के परंपरा पर उनके परम शिष्य, परम आलोचक आदरणीय नामवर सिंह ने दूसरी परंपरा की खोज नाम की पुस्तक उन्नीस सौ चौरासी में लिखी थी, जिस पर आज भी वाद विवाद संवाद की प्रक्रिया चल रही है और यह बहुत महत्वपूर्ण है एक साहित्यकार की दृष्टि से।
जी। चल रही है। जी जी। डॉक्टर साहब, आपने लेखक का बहुत सुंदर परिचय दिया है।
जी।
जो आज का निबंध जिस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं वो विधा की दृष्टि से निबंध है।
जी जी।
तो हम चाहते हैं कि निबंध विधा के बारे में कुछ बातें आप बताएँ।
निबंध विधा आजकल कुछ उपेक्षित सी चल रही है, लेकिन हिंदी साहित्य को शीर्ष पर पहुंचाने का काम निबंध विधा के द्वारा हुआ है और उसमें हजारीप्रसाद द्विवेदी जैसे निबंधकारों का बहुत बड़ा हाथ है।
जी।
निबंध का सीधा एक अर्थ माना जाता है कि निबंध जैसे निर्बंध है, मुक्त है विचारों से, लेकिन वास्तविकता में जब ये निबंध लिखे जाते हैं तो वो विचार गुम्फित होते हैं। ये द्विवेदी जी जिस निबंध विधा को अपनाते हैं, जिसको साहित्यिक शास्त्रीयता में ललित निबंध कहते हैं, उन ललित निबंधों में विचारों की एक उड़ान होती है, लेकिन उन विचारों की उड़ान में अंदर ही अंदर विचारधारा और सोच, दर्शन अनुस्यूत होता है, वो देखना पड़ता है, उसे बाहर निकालना पड़ता है।
अनुसूचित होती है।
तो निबंध को हम इस तरह से कह सकते हैं कि निबंध विचार के साथ-साथ एक वैचारिक मुक्ति के साथ, लालित्य के साथ लिखा जाने वाला प्रांजल गद्य विधा है, जो अपनी पठनीयता से पाठकों को बहुत ही आकर्षित करता है। तो मेरे समझ से जैसे कि उपन्यास है, कहानी है, और वो उतने ही गहरे में जैसे पाठकों को प्रभावित करते हैं, निबंध विधा भी करती है। तो ये विधा बहुत ही महत्वपूर्ण विधा है हिंदी साहित्य की।
डॉक्टर साहब, इस निबंध का शीर्षक आचार्य द्विवेदी ने कुटज रखा है, तो इसका क्या आशय है कुटज का?
जी।
थोड़ा शीर्षक को स्पष्ट करें।
देखिए, जब साहित्यकार किसी विषय पर लिखता है तो विषय के शीर्षक या नाम का चुनाव वह उस रचना के अंतर्वस्तु को ध्यान में रखकर करता है कि वो कहना क्या चाहता है, और जो कहना चाहता है उसी उद्देश्य के अनुसार वह उस पाठ का या रचना का शीर्षक तय करता है।
जी।
तो यहाँ द्विवेदी जी ने कुटज का चयन किया है और वह उनका जानबूझकर किया गया चयन है। कुटज एक ऐसा पौधा है जो बहुत ऊंचा नहीं होता, उसे आप मध्यम दर्जे या नीचे दर्जे के छोटे स्तर का कद का पौधा कह सकते हैं।
छोटे कद का, छोटे कद का पौधा।
लेकिन इसकी विशेषता ये है कि यह शिवालिक श्रेणी, जो हिमालय की सबसे निचली श्रेणी है, उस श्रेणी की पर्वत श्रृंखलाओं में यह ज़्यादा पाया जाता है। और ये जो पर्वत श्रृंखला है यह बहुत ही कठोर है, सूखा है, नीरस है। यहाँ उतना पानी का स्रोत नहीं है और ना उतनी हरियाली है।
जी।
यानी कि एक पौधे के लिए जीवन जीना एक संघर्ष से कम नहीं है।
बिल्कुल।
तो द्विवेदी जी जब कुटज को चुनते हैं निबंध लिखने के लिए, तो उनके पीछे वही जीवन दृष्टि है या वही सोच है कि ऐसे जीवन को हमें रूपायित करना है जो विपरीत परिस्थितियों में भी अपनी जीजीविषा के लिए पहचान कायम कर सके। तो कुटज एक ऐसा पौधा है जो बाद में चलकर प्रतीक हो जाता है, एक पर्याय बन जाता है उस तरह के जीवन जीने वाले लोगों को जिनको जीवन में संघर्ष करना पड़ता है, जिनके लिए जीवन कांटों भरा पथ है, जिनके लिए जीवन एक महान संघर्ष है, आसान नहीं है, लेकिन हंसते हंसते बहुत ही हंसी खुशी के साथ और किसी भी प्रकार की वैमनस्यता या किसी तरह की ऋणात्मक भावना से च्युत होकर के एक मानवतावादी दृष्टि के साथ जीने वाले का प्रतीक बन जाता है ये कुटज, या आशय बन जाता है या पर्याय बन जाता है। द्विवेदी जी जीवन को इसी दृष्टि से देखना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने ये शीर्षक का चयन किया और कुटज को अपने निबंध का विषय बनाया है।
तो इसका मतलब है कि आप ये कहना चाहते हैं कि कुटज में जो जीवन दृष्टि अभिव्यक्त हुई है वो संघर्ष की जीवन दृष्टि है।
जी। जी बिल्कुल।
तो द्विवेदी का संघर्ष इसमें किस तरीके से दिखता है?
आप ये कह सकते हैं कि कुटज कुटज नहीं है, वह प्रकारांतर से स्वयं द्विवेदी जी का जीवन संघर्ष है। ठीक इसे ऐसे ही हम समझें कि जैसे राम की शक्ति पूजा में राम राम नहीं है, वो निराला के जीवन संघर्षों का प्रतीक है। तो यहाँ भी कुटज द्विवेदी जी के वास्तविक जीवन संघर्ष का प्रतीक बन जाता है।
उनके परम शिष्य आलोचक नामवर सिंह ने भी लिखा है कि कुटज एक प्रकार का आत्मसंस्मरणात्मक निबंध है, जिसमें द्विवेदी जी के अपने जीवन संघर्ष रूपायित हुए हैं।
जी।
द्विवेदी जी का जीवन संघर्ष निजी होते हुए भी निजी नहीं है, अपना नहीं है, केवल व्यक्तिगत नहीं है, क्योंकि द्विवेदी जी जिन मूल्यों के लिए संघर्ष कर रहे हैं वह व्यक्तिगत होते हुए भी सामाजिक हो जाता है।
कैसे? जी।
द्विवेदी जी कुटज को सामने रख करके बेईमान और भ्रष्टाचार से भरी हुई, जो बेईमानी और भ्रष्टाचार से भरी हुई व्यवस्था है, उस व्यवस्था पर चोट करते हैं कि इस बेईमान व्यवस्था में एक ईमानदार सच्चा व्यक्ति जो देश और समाज के लिए सचमुच कुछ अच्छा करना चाहता है, तो उसके रास्ते में कितनी रुकावटें खड़ी की जाती हैं, कितनी कठिनाइयाँ आती हैं।
कितनी कठिनाइयाँ आती हैं।
और ये रुकावट पैदा करने वाले लोग कौन हैं? समाज के जिम्मेदार लोग हैं जो पदों पर बैठे हुए हैं।
बिल्कुल सही।
तो द्विवेदी जी ने एक जगह कहा है कि कुटज खीसे नहीं निपोरता, यानी कि चापलूसी में हंसता नहीं है, चापलूसी नहीं करता और मक्खन नहीं लगाता, वह स्वाभिमानी है। वह जानता है कि वह देश और समाज के लिए ईमानदारी से काम करना चाहता है और ईमानदारी ही उसकी पूंजी है, शक्ति है। तो वह एक संदेश देता है उसमें कि हमें अपने सत्य उद्देश्य को लेकर के कभी समझौता नहीं करना चाहिए, उसके साथ दृढ़ता के साथ आगे बढ़ना चाहिए। तो कुटज एक तरह से द्विवेदी जी के अपने आत्मसंघर्षों का प्रतीक बन जाता है। द्विवेदी जी ने अपने जीवन में बहुत संघर्ष किए, ये सभी जानते हैं, जग जाहिर है कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय से उन्हें निष्कासित किया गया। इसके बाद उन्हें चंडीगढ़ शिवालिक की श्रेणियों में जहाँ विश्वविद्यालय स्थापित है वहाँ स्थान मिला और वहाँ उन्होंने अपने श्रम साधना से अपनी एक अलग पहचान बनाई। तो अगर आपका उद्देश्य ठीक है और आप सही उद्देश्यों के लिए काम कर रहे हैं तो आपको कष्ट हो सकता है, आप विपरीत परिस्थितियों में जा सकते हैं, लेकिन आप काम करते रहें और सच्चाई के साथ आगे बढ़ते रहें तो एक दिन आपको सफलता मिलेगी। ठीक वैसे ही जैसे कुटज सूखे प्रांत में गर्मी में जीता है, लेकिन पता नहीं वो कैसे पाषाणों के बीच से अपना जीवन स्रोत ढूंढ लेता है, रख खींच लेता है और बिल्कुल खिल करके जीवन जीता है एक अवधूत की तरह।
जीवन रस खींचता है।
तो ये एक आत्मसंघर्ष की दृष्टि वहाँ प्राप्त होती है।
डॉक्टर साहब, ये अवधूत की जो जीवन दृष्टि है उसका कुटज से क्या संबंध है?
द्विवेदी जी ने अवधूत की इस धारणा को अपने दूसरे निबंध सीरीज़ के फूल में ज़्यादा स्पष्ट किया है और वहाँ उन्होंने अवधूत को कबीर और गांधी के साथ जोड़ा है।
जी। जी जी।
अवधूत वो व्यक्ति होता है जो दुख और सुख हर परिस्थिति में समभाव से रहता है। समभाव से रखने का मतलब कि जब उसे सुख मिलता है तो वह अनावश्यक रूप से उत्तेजित नहीं होता और दुखी मिलता है तो अनावश्यक रूप से निराश भी नहीं होता है।
बिल्कुल।
वह सुख और दुख को बराबरी के भाव से लेता है कि सुख और दुख जीवन के भाग हैं और उन दोनों का स्वागत किया जाना चाहिए। और सुख और दुख में रहते हुए हमें अपनी मानवतावादी दृष्टि को, मनुष्योचित कर्म को, व्यवहार को, मूल्यों को, आदर्शों को, ठीक कहा आपने, बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए।
उसको नहीं छोड़ना चाहिए। चाहिए।
तो ये एक अवधूत भाव होता है। अवधूत भाव निरपेक्ष होते हुए भी निरपेक्ष नहीं होता, यानी तटस्थ होते हुए भी तटस्थ नहीं होता। वह अपने व्यक्तिगत लाभालाभ से तटस्थ होता है, लेकिन संसार के सुख से, दुख से, उनकी चिंताओं से, कष्ट से वह बिल्कुल संपृक्त होता है, उसके सापेक्ष होता है। तो कभी मैथ्यू आर्नल्ड ने कहा था कि एक आलोचक को या रचनाकार को डिसइंटरेस्टेडली इंटरेस्टेड होना चाहिए। ये एक बहुत बढ़िया पदबंध है जो अवधूत को समझाने के लिए बहुत अच्छा होता है कि आप दिलचस्पी ले रहे हैं, आप सापेक्ष हैं, लेकिन साथ ही साथ आप निरपेक्ष हैं।
रोचक।
तो कहने का मतलब यह है कि स्वार्थी ना होकर के हमें समाज के लिए, देश के लिए प्रस्तुत करना चाहिए अपने को, और व्यक्तिगत चीज़ें भी अगर समाज और देश के लिए हो जाए तो इससे बढ़िया चीज़ क्या हो सकती है। तो ये अवधूत भाव है।
बिल्कुल।
और आज साथियों, मैं समझता हूँ कि हमारे साहित्य के अध्येताओं को, विद्यार्थियों को, सबको इस भाव से साहित्य का अध्ययन करना चाहिए और जीवन मूल्य खड़े करने चाहिए।
बिल्कुल सही कहा आपने। डॉक्टर साहब, कुटज की कलात्मकता के बारे में आपकी क्या राय है?
देखिए, मुझे लगता है कि कुटज केवल निबंधों की ही दुनिया में नहीं, बल्कि हिंदी साहित्य संसार में एक मील का पत्थर है। यह कलात्मकता की एक ऊंचाई तक जाती है, लेकिन यह जो कलात्मकता है वह सिर्फ कलावादी कलात्मकता नहीं है। इसमें सोच है, इसमें विचार है, इसमें जीवन दर्शन है, इसमें जीवन की यथार्थवादी गहरी दृष्टि है। कला और विचार इसमें इस तरह से घुल मिल गए हैं जैसे नमक और पानी आपस में घुल मिल जाते हैं।
दोनों को अलग करना मुश्किल।
हाँ, मणिकांचन योग जिसको आप कह सकते हैं। तो इसकी उपलब्धि ये है कि जैसे इसका जो लालित्य है, वह लालित्य सिर्फ शब्दों के प्रांजल चुनाव में नहीं है या एक प्रांजल भाषा में नहीं है, उसकी अभिव्यक्ति की दृष्टि में नहीं है, बल्कि सोच की गहराई के साथ विचारों को निबंधकार ने इतनी योजनाबद्ध तरीके से रखा है। जैसे वो जब कुटज पर बोलना शुरू करते हैं तो वो हिमालय को शोभा निकेत बताते हैं। हिमालय को शोभा निकेत बताने के बाद वहाँ उसकी शिवालिक श्रेणी की चर्चा करते हैं। शिवालिक श्रेणी की चर्चा करके फिर वो कुटज पौधे की चर्चा करते हैं। कुटज पौधे की चर्चा करते हुए फिर वो बताते हैं कि ये पौधा किस श्रेणी का है, साहित्य में इसको किस रूप में देखा गया। जैसे रहीम ने कहीं उपेक्षित भाव से एक दोहा लिख दिया था जिसमें कुटज आता है, तो वो बताते हैं कि नहीं नहीं, कुटज इस तरह से नहीं है, हो सकता है रहीम का मूड सही ना रहा हो, उनकी मानसिक मानसिकता अच्छी ना रही, तो उन्होंने कह दिया। लेकिन कुटज बहुत काम का है, क्योंकि कुटज उनको संघर्षशील, वंचित पर ईमानदार जनता या वर्ग के रूप में दिखाई देता है। तो फिर वो कुटज की चर्चा के साथ ही साथ कुटज के नाम पर आ जाते हैं कि ये कैसे पदबंध उत्पन्न हुआ होगा, कूट का अर्थ क्या है, घड़ा है, घर है। फिर वो नाम और रूप के दर्शन पर आ जाते हैं। नाम और रूप के दर्शन के साथ सीधे आगे बढ़ते हुए वो उसकी साहित्यिक परंपरा की बात करते हैं और साहित्यिक परंपरा की बात करते हुए वो सीधे कुटज के माध्यम से वर्तमान जीवन में जो भ्रष्टाचार व्याप्त है और उसके खिलाफ जो संघर्ष है उसको वो कुटज की जीवन दृष्टि के साथ दिखाने लगते हैं। देखिए, वो कहते हैं कि जीवन जीना एक कला है और कला ही नहीं तपस्या है। तो जीवन जीने की कला होनी चाहिए, जीवन एक तपस्या होनी चाहिए। कला क्यों होनी चाहिए? जब जीवन की विपरीत परिस्थिति हो तब कोई जिए तो वो कला है।
ओ
जीवन की सारी सुविधाएँ उपलब्ध हो और आप जी रहे हैं तो वो कला नहीं है। तो जब विपरीत परिस्थिति हो, अनुकूल परिस्थितियाँ ना हो, तो प्रतिकूल परिस्थिति में जीवन जी करके अपने लक्ष्य को प्राप्त करना यही कला है और यही तपस्या भी है, क्योंकि आप अपने इस तरह के जीवन से, संघर्ष से न केवल स्वयं को आगे बढ़ा रहे हैं, बल्कि आप एक मूल्य, एक आदर्श, एक दृष्टांत, एक ऊँची गाइड टू एक्शन जिसको हम कहते हैं, वह समाज के सामने रख रहे हैं और वो बहुत काम का होता है। तो आप देखेंगे कि उसको लेते हुए द्विवेदी जी फिर अपने व्यक्तिगत कमेंट में आ जाते हैं, व्यक्तिगत टिप्पणियाँ करते हैं और अपने जीवन की बातें बताते हैं कि चापलूसी करना, बेईमानी करना, गलत रास्ते पर जाना, सिद्धांतों के साथ समझौता करना, ये उनके बस की बात नहीं है। तो स्वार्थी ना होकर के उनका आत्म स्वाभिमानी का जो जीवन है, वह कुटज के माध्यम से आ जाता है। तो इन सभी बातों को उन्होंने चरण दर चरण इतने व्यवस्थित ढंग से रखा है चीज़ों को कि वो कुल मिलाकर के एक समष्टिगत प्रभाव पैदा करते हैं।
जी।
क्या भाषा, क्या विचार, क्या दर्शन, कितना नाम और रूप का कितना गहरा दर्शन उन्होंने इतनी आसानी के साथ वहाँ प्रस्तुत कर दिया है कि देखते ही बनता है। तो कुल मिलाकर के आप ये देख सकते हैं कि कुटज में विचारों को उसका बिल्कुल एक संश्लिष्ट घोल बना करके बहुत आसान तरीके से जीवन की बड़ी और ऊँची बात को उन्होंने विद्यार्थियों और पाठकों के सामने रखा है और वह रखने का तरीका इतना सुंदर है, इतना अच्छा है कि उसका एक स्थायी प्रभाव व्यक्ति के दिमाग पर पड़ता है। और यह द्विवेदी जी की एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। उनका कुटज निबंध गोदान की तरह, उनका कुटज निबंध राम की शक्ति पूजा की तरह प्रभाव डालने वाला, गहरे से प्रभावित करने वाला मील का पत्थर बन जाता है साहित्य की दुनिया में।
निबंध। डॉक्टर साहब, कुटज का मूल संदेश दो लाइन में आप बता दें।
देखिए, कुटज का मूल संदेश हम शुरू से ही जो बात कहते हैं, आसानी से अगर कहें तो जीवन के दो पक्ष होते हैं, एक सत पक्ष होता है, एक असत पक्ष होता है। असत पक्ष के साथ जैसे कि निराला जी ने कहा था राम की शक्ति पूजा में कि अन्याय जिधर उधर है शक्ति।
शक्ति।
तो बेईमानी और भ्रष्टाचारी जो दुनिया है, उस बेईमान और भ्रष्टाचारी दुनिया में जीवन के मूल्यों को कैसे आप बचाए रखेंगे? सबसे बड़ी ज़रूरत है दुनिया में मनुष्य और मनुष्यता को बचाए रखना, और मनुष्य और मनुष्यता को बचाए रखने का एक बड़ा संदेश इस निबंध में हजारीप्रसाद द्विवेदी जी दे रहे हैं। मुझे यही लगता है कि ये मानवता का संदेश देता है।
डॉक्टर साहब, कुटज निबंध के बारे में आपने जो जानकारी दी, निश्चित रूप से यह हमारे विद्यार्थियों के लिए ज्ञानवर्धक और लाभदायक होगा। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
साथियों, अभी आपने हजारीप्रसाद द्विवेदी और उनके निबंध पर यह चर्चा देखी और सुनी। इस चर्चा के उपरांत आप लोगों के मन में कुटज निबंध से संबंधित जो प्रश्न और जिज्ञासाएँ थीं, उनका निश्चित रूप से समाधान हुआ होगा, ऐसा विश्वास है। फिर भी आप लोगों के मन में कोई प्रश्न और जिज्ञासा हो तो अपने मित्रों से और अपने अध्यापकों से चर्चा करें, बातचीत करें और उसका समाधान ढूंढें। साथियों, अब हमारा कार्यक्रम यहीं संपन्न होता है। अगले कार्यक्रम में हम किसी अन्य महत्वपूर्ण रचनाकार और उनकी रचना पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।